नमस्ते जिज्ञासु साथियों, मैं अनिका ठाकुर हूँ, HindiMindBytes की आपकी मित्रवत मेजबान। आज मैं आपके साथ एक पुस्तक सारांश साझा करने के लिए बहुत उत्साहित हूँ, जिसमें आपके जीवन को बदलने की क्षमता है। तो अपने पसंदीदा पेय का एक कप लें, आराम से बैठें और शुरू करें। इस ऑडियो सारांश को किसे सुनना चाहिए? खैर, कोई भी व्यक्ति जो मानव व्यवहार को समझने, अपने रिश्तों को बेहतर बनाने और खुद का एक बेहतर संस्करण बनने के लिए उत्सुक है। हाँ, यह सही है। यह पुस्तक उन सभी के लिए है जो मानव स्वभाव की पेचीदगियों के बारे में उत्सुक हैं। आपको यह सारांश क्यों सुनना चाहिए? क्योंकि मेरे दोस्तों, मानव स्वभाव को समझना सफलता, खुशी और व्यक्तिगत विकास को अनलॉक करने की कुंजी है। इन अवधारणाओं को समझकर आप अधिक सहानुभूतिपूर्ण, आत्मविश्वासी और बुद्धिमान बनेंगे। आपको किस उम्र में यह सारांश सुनना चाहिए? ईमानदारी से 16 वर्ष से अधिक उम्र का कोई भी व्यक्ति इस पुस्तक से लाभ उठा सकता है। आप जितनी जल्दी मानव स्वभाव को समझेंगे, आप जीवन की चुनौतियों का सामना करने के लिए उतने ही बेहतर तरीके से तैयार होंगे। आप इस पुस्तक सारांश से क्या सीखेंगे? आह, मेरे दोस्तों, आप मानव व्यवहार को नियंत्रित करने वाले 18 नियमों की खोज करेंगे, जिसमें तर्कहीनता का नियम, भूमिका निभाने का नियम और भव्यता का नियम शामिल है। आप सीखेंगे कि भावनात्मक बुद्धिमत्ता कैसे विकसित करें, मजबूत संबंध कैसे बनाएं और यहाँ तक कि अपने आसपास के लोगों को हेरफेर कैसे करें, बेशक नैतिक रूप से। अब लेखक के बारे में बात करते हैं। Robert Greene एक अमेरिकी लेखक हैं जो रणनीति, शक्ति और मानव स्वभाव पर अपनी आकर्षक पुस्तकों के लिए जाने जाते हैं। उनका लेखन आकर्षक, व्यावहारिक और अक्सर उत्तेजक होता है। मानव व्यवहार को समझने के लिए ग्रीन के जुनून ने उन्हें दी 48 लॉज ऑफ पावर और दी आर्ट ऑफ सेडक्शन सहित कई बेस्ट सेलर लिखने के लिए प्रेरित किया है। लेखक की कहानी। Robert Greene का मानव स्वभाव के प्रति आकर्षण कम उम्र में ही शुरू हो गया था। उन्होंने शास्त्रीय अध्ययन का अध्ययन किया और बाद में एक लेखक और संपादक के रूप में काम किया। मानव व्यवहार के बारे में उनकी जिज्ञासा ने उन्हें इस विषय पर व्यापक रूप से शोध करने और लिखने के लिए प्रेरित किया। अब आइए पुस्तक सारांश में गोता लगाएं। मानव प्रकृति के नियम मानव व्यवहार की जटिलताओं को समझने के लिए एक व्यापक मार्गदर्शिका है। ग्रीन का तर्क है कि इन नियमों को पहचान कर हम अपनी और दूसरों की प्रेरणाओं के बारे में अधिक जागरूक हो सकते हैं। यह जागरूकता हमें दुनिया को अधिक प्रभावी ढंग से नेविगेट करने, मजबूत संबंध बनाने और अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने में मदद करेगी। आइए पहले नियम से शुरू करें। तर्कहीनता का नियम। ग्रीन बताते हैं कि मनुष्य तर्कसंगत प्राणी नहीं है। हम भावनाओं, पूर्वाग्रहों और सहज ज्ञान से प्रेरित होते हैं।
इस नियम को समझने से आपको यह पहचानने में मदद मिलेगी कि कब दूसरे और आप स्वयं तर्कहीन तरीके से काम कर रहे हैं और उसके अनुसार कैसे प्रतिक्रिया दें। इसके बाद हमारे पास भूमिका निभाने का नियम है। यह नियम इस बात पर प्रकाश डालता है कि कैसे लोग अक्सर अपने असली रूप को छिपाने के लिए मुखौटे पहनते हैं। ग्रीन हमें दिखाते हैं कि इन मुखौटों को कैसे पहचाना जाए और उनका अपने फायदे के लिए कैसे इस्तेमाल किया जाए। हम भव्यता के नियम का भी पता लगाएँगे, जो बताता है कि कैसे लोग अक्सर अपनी क्षमताओं और उपलब्धियों को अधिक आंकते हैं। इस नियम को पहचान कर आप अधिक विनम्र बनेंगे और झूठी चापलूसी का शिकार होने की संभावना कम होगी। ये उन 18 नियमों में से कुछ हैं जिन्हें ग्रीन ने अपनी पुस्तक में शामिल किया है। प्रत्येक नियम मानव व्यवहार की एक आकर्षक खोज है और मैं उन्हें आपके साथ साझा करने के लिए उत्साहित हूँ। जैसे जैसे हम पुस्तक में गहराई से उतरते हैं, ग्रीन लोभ का नियम जैसे नियमों की खोज करते हैं, जो ये बताता है कि लोग अक्सर वह चाहते हैं जो उनके पास नहीं हो सकता, और अदूरदर्शिता का नियम, जो दीर्घकालिक परिणामों पर अल्पकालिक लाभों को प्राथमिकता देने की हमारी प्रवृत्ति को उजागर करता है। हम रक्षात्मकता का नियम की भी जाँच करेंगे, जो दर्शाता है कि लोग अक्सर अपने विश्वासों में कैसे उलझ जाते हैं और परिवर्तन का विरोध करते हैं, और पीढ़ीगत मायोपिया का नियम, जो यह बताता है कि प्रत्येक पीढ़ी अतीत की गलतियों को कैसे दोहराती है। ग्रीन आक्रामकता का नियम जैसे नियमों के साथ शक्ति गतिशीलता की दुनिया में भी उतरते हैं, जो यह पता लगाता है कि लोग अक्सर अपनी असुरक्षाओं को छिपाने के लिए आक्रामकता का उपयोग कैसे करते हैं, और ईर्ष्या का नियम, जो यह बताता है कि ईर्ष्या अच्छे और बुरे दोनों के लिए एक शक्तिशाली प्रेरक कैसे हो सकती है। पुस्तक के सबसे व्यावहारिक खंडों में से एक ग्रीन द्वारा भव्यता के नियम की खोज है, जो यह बताता है कि लोग अक्सर अपने महत्व और क्षमताओं को कैसे अधिक आंकते हैं। यह नियम आज के सोशल मीडिया युग में विशेष रूप से प्रासंगिक है, जहाँ लोग अक्सर दुनिया के सामने खुद का एक क्यूरेटेड संस्करण प्रस्तुत करते हैं। जैसे जैसे हम पुस्तक में आगे बढ़ते हैं, ग्रीन लिंग के नियम जैसे नियमों को भी शामिल करते हैं, जो मर्दाना और स्त्री ऊर्जाओं के बीच के अंतरों को उजागर करता है, और उद्देश्यहीनता का नियम, जो यह बताता है कि लोग अक्सर उद्देश्य की स्पष्ट समझ के बिना जीवन में कैसे भटकते हैं। पुस्तक में ग्रीन ने दर्शन और मनोविज्ञान से लेकर इतिहास और साहित्य तक कई स्रोतों का सहारा लिया है। वह प्रत्येक नियम को स्पष्ट करने के लिए आकर्षक उपाख्यानों और केस स्टडी का उपयोग करता है, जिससे पुस्तक को पढ़ना एक परम आनंद बन जाता है।
जैसे जैसे हम और अधिक नियमों का पता लगाते हैं, ग्रीन दमन के नियम पर चर्चा करते हैं, जो यह बताता है कि लोग अक्सर अपनी सच्ची इच्छाओं और आवेगों को कैसे छिपाते हैं। वह दमन के नियम की भी जांच करते हैं ईर्ष्या, जो दर्शाता है कि ईर्ष्या एक शक्तिशाली प्रेरक हो सकती है, लेकिन अगर इसे अनियंत्रित छोड़ दिया जाए तो यह विनाशकारी शक्ति भी हो सकती है। इसके बाद Greene the law of grandiosity पर चर्चा करते हैं, जो यह पता लगाता है कि लोग अक्सर अपने महत्व और क्षमताओं को कैसे कम आंकते हैं। यह नियम आज के सोशल मीडिया युग में विशेष रूप से प्रासंगिक है, जहां लोग अक्सर दुनिया के सामने खुद का एक क्यूरेटेड संस्करण पेश करते हैं। ग्रीन लोभ के नियम को भी कवर करते हैं, जो यह बताता है कि लोग अक्सर वह चाहते हैं जो उनके पास नहीं हो सकता। वह दिखाते हैं कि यह नियम असंतोष और नाखुशी का कारण कैसे बन सकता है और इसे कैसे पहचाना और दूर किया जाए। इसके अतिरिक्त Greene the law of short sightedness की खोज करते हैं, जो दीर्घकालिक परिणामों पर अल्पकालिक लाभों को प्राथमिकता देने की हमारी प्रवृत्ति को उजागर करता है। वह इस नियम को दूर करने और अपने निर्णयों के बारे में अधिक गंभीरता से सोचने के बारे में अंतर्दृष्टि प्रदान करते हैं। पुस्तक के सबसे दिलचस्प खंडों में से एक ग्रीन द्वारा पीढ़ीगत मायोपिया के नियम की जांच है। वह बताते हैं कि कैसे प्रत्येक पीढ़ी अतीत की गलतियों को दोहराती है और हम कैसे इन नुकसानों से बचने के लिए इतिहास से सीखें। ग्रीन लिंग के नियम पर भी चर्चा करते हैं, जो मर्दाना और स्त्री ऊर्जा के बीच के अंतरों को उजागर करता है। वह पता लगाता है कि इन अंतरों को समझने से कैसे अधिक सामंजस्यपूर्ण संबंध और व्यक्तिगत विकास हो सकता है। जैसे जैसे हम पुस्तक के अंत के करीब पहुंचते हैं, ग्रीन प्रत्येक नियम से मुख्य बातों का सारांश प्रस्तुत करते हैं और उन्हें अपने जीवन में कैसे एकीकृत किया जाए, इस पर मार्गदर्शन प्रदान करते हैं। वह मानव स्वभाव की जटिलताओं को नेविगेट करने में आत्म जागरूकता, भावनात्मक बुद्धिमत्ता और आलोचनात्मक सोच के महत्व पर जोर देते हैं। जैसे जैसे हम अंतिम नियमों के करीब पहुंचते हैं, ग्रीन उद्देश्यहीनता के नियम पर चर्चा करते हैं, जो बताता है कि कैसे लोग अक्सर उद्देश्य की स्पष्ट समझ के बिना जीवन में भटकते रहते हैं। वह अपने जुनून की खोज करने और दिशा की भावना पैदा करने के बारे में मार्गदर्शन प्रदान करते हैं। इसके बाद ग्रीन अनुरूपता के नियम की खोज करते हैं, जो सामाजिक मानदंडों में फिट होने और उनके अनुरूप होने के दबाव को उजागर करता है। वह दिखाता है कि व्यक्तित्व को सामाजिक जिम्मेदारी के साथ कैसे संतुलित किया जाए और अनुरूपता के नुकसानों से कैसे बचा जाए। अंतिम नियम, पेटुलेंस का नियम, यह बताता है कि लोग अक्सर सोच समझकर और रणनीतिक तरीके से प्रतिक्रिया करने के बजाय आवेगपूर्ण और भावनात्मक रूप से कैसे प्रतिक्रिया करते हैं।
ग्रीन भावनात्मक बुद्धिमत्ता को विकसित करने और चुनौतीपूर्ण स्थितियों में अधिक सचेत रूप से प्रतिक्रिया करने के तरीके पर अंतर्दृष्टि प्रदान करते हैं। अंतिम अध्याय में ग्रीन इन नियमों को हमारे जीवन में एकीकृत करने के महत्व पर जोर देते हैं। वह पाठकों को आत्म जागरूकता विकसित करने, मानव व्यवहार में पैटर्न को पहचानने और भावनात्मक बुद्धिमत्ता विकसित करने के लिए प्रोत्साहित करते हैं। इन नियमों को लागू करके ग्रीन का तर्क है कि हम अधिक प्रभावी संचारक बन सकते हैं, मजबूत संबंध बना सकते हैं और अपने व्यक्तिगत और व्यावसायिक जीवन में अधिक सफलता प्राप्त कर सकते हैं। और यह समापन है। ये Robert Greene द्वारा मानव प्रकृति के नियम का सारांश है। मुझे आशा है कि आपको यह सारांश ज्ञानवर्धक और आकर्षक लगा होगा।